नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां पे आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं एक लंबे समय बाद जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। Jio Finance की बात की जाए तो जब से ये स्टॉक आया है तब से ही कहीं ना कहीं लोगों के रडार पे रहा, एक्शन में रहा और इसमें मैंने काफी सारी वीडियोस भी बनाई, काफी पॉजिटिव व्यू था। बट जब कंपनी ने आरबीआई को, सॉरी, SEBI को एक एप्लीकेशन लिखी जहां पे इन्होंने कहा कि हम अपने एनबीएफसी कारोबार को शिफ्ट करना चाहते हैं, तब से मैंने इस स्टॉक पे वीडियो बनाना बंद कर दी क्योंकि एनबीएफसी को लेकर मैं बहुत ही बुलिश था। अभी यहाँ पे कुछ फ्रेश अपडेट आ रही है कंपनी की तरफ से, उसके बारे में बात करता हूं आप सभी के साथ। और ऐसा नहीं है कि एनबीएफसी कारोबार से शिफ्टिंग की बात करिए तो नेगेटिव हो गया है, डेफिनेटली नेगेटिव नहीं है। अभी ये एक तरीके से ये कंपनी जो है वो इन्वेस्टमेंट कंपनी के रूप में देखनी चाहिए, मतलब एज ए इन्वेस्टर नहीं, कंपनी काम ये करने वाली है कि इन्वेस्टमेंट करेगी और उन पे रिटर्न जनरेट करेगी और वही कंपनी का प्रॉफिट और लॉस होगा। इस तरीके से कंपनी ने एक डिटेल में लिखा था, तो वो मैंने आप सभी के साथ वीडियो भी शेयर करी थी। अभी जो अपडेट आ रही है वो बड़ी breaking news है और ये अपडेट आज की नहीं है, एक दिन पुरानी है। क्या है अपडेट, चलिए समझते हैं और जानते हैं। तो जब कंपनी का शेयर बाजार में उतरा था तो एक जॉइंट वेंचर किया था इस कंपनी ने। जब वीडियो बनाई थी कि बाजार में उतरते ही सबसे दिग्गज कंपनी के साथ जॉइंट वेंचर किया है कंपनी ने, और वो था ब्लैक रॉक। आप सभी को बता दूं मैं, black rock mutual fund industry में सबसे बड़ा प्लेयर है। ये इतना एयूएम होल्ड करते हैं, भारत की टोटल जीडीपी का लगभग तीन गुना एयूएम ब्लैक रॉक का है। हमारी ऑलमोस्ट फोर ट्रिलियन डॉलर पहुंच रहे हैं हम, और इनका लगभग nine to ten trillion dollar, in fact अब तो इलेवन ट्रिलियन हो गया है, इलेवन ट्रिलियन डॉलर का टोटल एयूएम है ब्लैक रॉक का। तो अब आप समझ सकते हो कि ये कितनी बड़ी कंपनी है। तो एयूएम के साथ, सॉरी, ब्लैक रॉक के साथ जियो फाइनेंशियल ने mutual fund के लिए एक जॉइंट वेंचर किया, छोटे लेवल पे ही था। अभी अब फ्रेश अपडेट ये है कि जॉइंट वेंचर जो है जियो फाइनेंशियल और ब्लैक रॉक का, इन दोनों ने जो जॉइंट वेंचर फॉर्म किया है उस, उसके लिए SEBI से License मांगा है mutual fund के लिए। तो क्या डिटेल है शॉर्ट में, शॉर्ट में समझ लेते हैं। Jio Financial BlackRock applies for mutual fund licence with SEBI. तो ये mutual fund कारोबार में उतरना चाहते हैं और जिस तरीके से लोगों के मन में जागरूकता जग रही है mutual fund को लेकर, हमारे पास भी डेली कहीं ना कहीं जो mutual fund को लेकर लोगों के प्रति लोगों में जो जागरूकता जाग रही है वो काफी इंटरेस्टिंग है। अपने आप लोग एसआईपी, लमसम सब कुछ समझ रहे हैं और जितना ज्यादा ये मतलब मैच्योर होंगे, जितना ज्यादा एसआईपी के थ्रू पैसा आएगा बाजार में। एसआईपी का पैसा क्या है, फिक्स पैसा होता है, यानी कि वो बाजार को हमेशा सपोर्ट देने का काम करेगा अगर कोई सेलिंग में आएगा। मान के चलो अगर मेरी डेली की दो सौ रुपए की सिप चल रही है तो ऐसा नहीं है चार दिन की गिरावट से मैं वो सिप रोक दूंगा, इनफैक्ट मैं उसे और बढ़ाऊंगा। तो वो जो वो सिप का पैसा होता है ना, वो कंटिन्यू रहता है, कंसिस्टेंट होता है। अभी करंटली लगभग 18,000 करोड़ की मंथली सिप चल रही है भारत में, यानी कि ये पैसा तो बाजार में आ ही आ रहा है। तो मार्केट में अगर कोई एफ आई आई बेचने भी आ गया या रिटेल भी बेचेगा तो भी इतना पैसा तो आ ही रहा है जो खरीदेगा। पूरा शेयर बाजार बाइंग सेलिंग पे चलता है, आप सभी को पता है। और mutual fund की बात चलिए तो आप अगर डेली एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जेड फंड का, जहां से आप अपनी केवाईसी कंप्लीट करके अपनी बैंक के माध्यम से डेली के टू हंड्रेड रुपीज के एसआईपी कर सकते हैं। मिनिमम अमाउंट हंड्रेड रुपीज का है, यानी कि सौ रुपए भी है तो उससे भी कर सकते हो। बाजार जिस दिन खुलेगा उस दिन आपका ऑटो डेबिट हो जाएगा और हंड्रेड या टू हंड्रेड जो भी आप अमाउंट सेलेक्ट करते हो वो पैसा डेबिट होता रहेगा आपका, एसआईपी भी करती रहेगी। यानी कि महीने में बाईस सौ रुपये हो जाएगी सौ रुपये से और महीने में चवालीस सौ हो जाएगी दो सौ रुपये से। मेरा मानना यह है कि कम से कम दो सौ रुपये दिन के तो लगाने ही चाहिए। तो यहां भी यही हो रहा है। The joint venture between Jio Financial Services and BlackRock has applied for a mutual fund licence with the market regulator यानी कि SEBI, and the application is currently under consideration according to a Securities Exchange Board of India SEBI update. An update on mutual fund approval status from SEBI as on December 31st, 2023 lists Jio Financial Services and BlackRock Financial Management among the applicant under consideration for mutual fund license. तो इनको License मिलने ही वाला है, मतलब मिल ही जाएगा जल्दी, ये अंडर है आ, कहीं ना कहीं अभी। तो जैसे ही SEBI ने License दे देता है, डेफिनेटली इसकी तरफ से कुछ आपको बड़ी अनाउंसमेंट आते हुए दिख सकती है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, Jio submitted its application on October 19th and SEBI's status report showed that it was under process, यानी कि अभी मिला नहीं है बट अंडर प्रोसेस है। Jio Financial Services Limited, the newly demerged financial services arm of billionaire Mukesh Ambani's Reliance and BlackRock announced an agreement in July 2023 to form 50-50 joint venture with USD of 150 million investment each to enter the asset management business in India. Simple सी बात है, 50% Jio Finance और 50% Black Rock, जिसमें हर एक बंदा 150 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर रहा है, यानी टोटल 300 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट है। एक एएमसी कंपनी बनने की तैयारी में ये एसेट मैनेजमेंट कंपनी। तो जैसे ही इन्हें License मिल जाएगा डेफिनेटली ये शुरू करेंगे और कुछ बड़ी अनाउंसमेंट आएंगी, क्योंकि दोनों ही अपने अपने दिग्गज हैं एक तरीके से। तो ये डिटेल्ड वीडियो थी, और अगर आपने अभी तक एसआईपी स्टार्ट नहीं करी है, कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.